देशत्तकनी चल्म में आपका स्वागत है इस वक्त की बड़ी खबर गोहाना से जुड़ी ही सामने आ रही है गोहाना में 21 जन्वरी को बदमासो के द्वारा अंदादन फाइरिंग जो है मातुरा महलवाई के वड़ की गई थी जिसमें बड़ी अपडेट सामने आ रही है ज बता दें कि STF और बदमासो के भी मुटबेड हुई है मुटबेड में दो बदमासो को गोलियां लगी है जिने बताया गया है कि रहतक पीजी आई में दाखिल करवा गया और व्यक्तिक जो बदमास है उसको गरिफतार भी कर लिया गया है बता दें कि हरियाना में असले दिनों 21 जन्वरी को दुकान के बाहर दुकान के उपर पुरानी अनाज मंडी में अंदा दून फाइरिंग करने के मामले में पहले ही गोहाना पुलीस ने तीन जो बदमास हैं उनको गृपतार कर लिया गया था और देर रात लगबग देर रात बताया गया है कि तीन सा साफ शुटरों में साजीद जो की इसार का रहने वाला है और इसके इलावा सो रब जो की फरितपूर फरिदाबाद का रहने वाला है उनको नों को गोली लगी है और जतिन और जो बदमास है उनके भी मुटबेड होती है मुटबेड के बाद जो है उनके पासे सापसूटरों के पासे चार विद्य सी पिश्टल भी बरामत की गई है और भारी मातरा में कार्तूस भी बरामत किया गया है साजीद काला खरंपु गैंग से तालुक रखता है जतिन भाव गैंग से संबंदित है और सोरव नीरज फरीदपूर्द गैंग से सापसूटर है और देर रात गोहना पुलीस ने भी तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया था जो कि दो सकंदरपूर माजा के रहने वाले थे ए गंबीर देखते हुए एस्टियफ ने खरकोदा में सुचना मिलने के बाद तुरंत पुलीस एक्षन में आई और वहाँ पर पहुँची और गुप सुचना के अधार पर कारवाई की गई उसके बाद बदमासों ने पुलीस के ओपर फाइरिंग की गई फाइरिंग के रोतक पीजिया रेफर कर दिया गया है अब जो है उनका इलाज रोतक में दो बदमासों का रोतक में इलाज चल रहा है और एक बदमास को जो है उस गरिफतार भी कर लिया है जतिन निवासी जो की जाखोली जजर का रहने वाला है उसे गरिफतार कर दिया गया है और जो तो आप से अपील रहे कि इन तस्वीरों को जादा से जादा से जादा सेर करें ताकि हर्वेक्ति तक ये खबर पहुंचे कि गौहाना में हुए मातुराम हलवाई के उपर अंदर फाइनिंग मामले में अब तक छे गिरफतारी हो चुकी है देशन तक चैनल को लाइक करें सिस कि टीम जो गौहना में वारदा तो भी थी उसकी तलास में जो ना इधर खरखोदा थाने से इधर इसकी इन्फोर्मेशन थी और स्टीम जो ही आती हुई दिखाई दी तो तीन बदमास थे जो स्टीम की टीम पर फायर कियें और आठ नो फायर हुए हैं मोके पर फायर के प्रामद भी हुए है सर फ़ी है से अब इस टेफ बता रहे है कि भी बरामद हुआ है यह पिस्टल मिले हैं और बाकी सारा अचिछा बताएं की कौन कहां से कैसे पिछे लगे थे कैसी का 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 निव जाच में हाँ यह एक तो शाजीद है और एक जतिन है और एक सो रब है यह तीन अक्यूज़ ने सर एक गोली भी लगिया गया किसी बदमाश को हाँ भी ऑस्वीटल में है वो अदर ट्रीटमेंट है अभी आपको बताएंगे बाद में बतादेंगे जो भी सिट्वेशन होगी थेंकिशन होगी थेंकिशन झाल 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 झाल